घर के दरवाजे और खिड़की के लिए तोरण बनाने के लिए आपको चाहिए होगा सबसे पहले एक वाइट पेपर, जिसको मैंने ये अम्ब्रेला की कट में कट किया हुआ है, और फिर मैंने लिया है ब्लू कलर का ग्लिटर का शीट, जिस पे मैंने ये वाइट पेपर को रखा हुआ है और उसका ही सेम स्केच ड्रॉ किया हुआ है शेप, और उसके बाद उसको कट कर लिया है। अब मैंने लिया है ये ग्लिटर का जो है जेल है, जिससे कि मैं इसकी आउटलाइन बनाऊंगी। इसमें मैंने डिफरेंट कलर यूज़ किया है, रेड लिया हुआ है, उसके बाद मैंने गोल्डन लिया हुआ है। तो इससे क्या है कि इसका जो अम्ब्रेला का शेप होता है वो आपका हाईलाइट हो जाएगा। और ग्लिटर की शीट हमने ब्लू यूज़ की है तो इसीलिए ग्लिटर का जेल यूज़ किया है। ये आपका वाइट कलर का है तो ये मैच करेगा और शाइन भी करेगा। तो हमारा अम्ब्रेला रेडी हो चुका है। अभी मैंने लिया है ये गोल्डन कलर की ग्लिटर की शीट, जिस पे मैंने स्वास्तिक का डिज़ाइन पहले बनाया हुआ है स्केच पेन से, और बहुत ही ईज़िली आप इसको बना सकते हैं। अगर आपको स्वास्तिक बनाना नहीं आ रहा है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, तो मैं आपको बहुत ही आसान तरीके बता दूंगी इस तरह के स्वास्तिक बनाने के। तो अब ये पूरा हमारा बन के तैयार हो गया है। कैंची से अब हम इसको कट कर लेंगे। तो इस तरह के दो स्वास्तिक हमने बनाने हैं, क्योंकि दरवाजे और खिड़की के दोनों साइड हम तोरण लगाते हैं। तो ये हमारे तैयार हो गए हैं। अभी रेड कलर की ए फोर साइज़ की मैंने शीट ली हुई है, पेपर शीट है ये, और इसमें मैंने दो सर्कल बनाए हुए हैं। पहले इसको एक साइज़ में बना लेंगे, उसके बाद इसको कैंची से कट कर लेंगे। आप कलर कॉम्बिनेशन कोई भी ले सकते हैं। मैंने रेड इसलिए लिया है क्योंकि हमने जो स्वास्तिक बनाई हुई है वो येलो कलर की है, तो रेड और येलो का जो कॉम्बिनेशन है वो अच्छा लगता है। अब इसको सर्कल की शेप में हम पहले दोनों को कट कर लेंगे और उसके बाद जो हमने स्वास्तिक बनाई हुई है उस स्वास्तिक को इसके ऊपर हम अच्छे से फेविकॉल की हेल्प से चिपका देंगे। तो ये हमारा जो है दूसरी एक जो Decoration है वो तैयार हो जाएगी तोरण की, और बहुत ही आसानी से आप इसको बना सकते हैं। अगर अभी तक Subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ Subscribe कर लीजिए, वीडियो को Like कर दीजिएगा अगर आपको अच्छी लगती है। आगे भी आपको इस तरह के हेल्पफुल कंटेंट मिलते रहेंगे। तो ये हमारा रेडी हो गया है। अभी मैंने लिया है एक कार्डबोर्ड, और इस कार्डबोर्ड के ऊपर जो मैं बना रही हूँ ये हाथी का जो है हमारे गजराज का एक स्केच पहले ड्रॉ करेंगे हम, उसके बाद इसको कट करेंगे। और इस तरह से क्या है कि हमारा बहुत ही अच्छा और सुंदर तोरण बन जाएगा, जो कि देखने में लगेगा कि आपने मार्केट से ही ख़रीदा है। इसको देखने के बाद कोई भी आपको नहीं बोलेगा कि आपने ये घर पे बनाया हुआ है, क्योंकि ये देखने में ही इतना सुंदर लगने वाला है। तो इस तरह के बहुत सारे कंटेंट जो हैं Decoration से रिलेटेड फेस्टिवल को लेके आपको मेरे चैनल पे मिलते रहेंगे। तो प्लीज़ Subscribe करना मत भूलिएगा। इस तरह से आप आसानी से पहले एक हाथी का जो ड्राइंग है कर तैयार कर लीजिएगा, उसके बाद उसको आपको कट करना है।
अब इसको कलर करना है आपको, और जो भी डेकोरेटिव आइटम्स आपके पास होते हैं वो आप उसको चिपका के उसको आपको डेकोरेट करना है। तो मैंने रेड कलर इसको किया है और ये छोटे-छोटे स्टार हैं, ग्लिटर की शीट है जो मैंने इसको डेकोरेट किया हुआ है। आउटलाइन मैंने दी है, जो वाइट कलर का हमारा एक्रिलिक कलर आता है उससे दी है, और रेड कलर से मैंने इसको पूरा पेंट किया हुआ है। और ये हाथी का जो दांत आपको दिख रहा है इसको मैंने वाइट कलर की ग्लिटर की शीट से बनाया हुआ है। तो ये हमारे दोनों हाथी भी बनके तैयार हो गए हैं। अब हम इस, इसको असेंबल करेंगे। उससे पहले हमें चाहिए होगा तोरण बनाने के लिए एक धागा। तो मैंने जो है ये गोल्डन कलर का जो गोटा आता है जिसमें बाहर रेशे लगे होते हैं वो लिया हुआ है, दोनों एक साइज़ के। और ये हमारे मोती हैं, ये मोती जो है इसमें सब गुलाब का फूल बना हुआ है, इनबिल्ड है ये पहले से इसमें। तो इस तरह से मैंने इसको डाल दिया है। अब ये हम तीन तीन के उसमें डिवाइड करेंगे। मैंने ये दो तैयार किए हैं क्योंकि दोनों साइड का हमें हैंगिंग के लिए तोरण चाहिए होगा। तो ऊपर तीन मैंने मोती दिए हैं, बीच में तीन दिए हैं और एक लास्ट में दिया है। अब चलिए हमने जो आइटम्स बनाए हुए हैं तोरण के लिए, अब उसको असेंबल करने की बारी है। तो अब उसको असेंबल करेंगे। तो मैंने पहले फेविकॉल से चिपकाया हुआ है इनको सभी को। उसके बाद और भी ज़्यादा उसको सिक्योर करने के लिए वाइट जो टेप आता है, पेपर टेप होता है या आप प्लास्टिक वाला होता है, उसको चिपका सकते हैं। सबसे पहले जो हमने अम्ब्रेला बनाया हुआ है, छतरी बनाया हुआ है, छत्र भी बोल सकते हैं, वो लगाएंगे। फिर जो हमने हाथी बनाए हुए हैं, उसके बाद जो हमने स्वास्तिक बनाई हुई है, और सबसे एंड लास्ट में एक हमने लटकन है। ये लटकन क्या है कि आप जो आपके पुराने ब्लाउज़ होंगे या आपके दुपट्टा होंगे, आप उसका यूज़ कर सकते हैं। अब ये देखिए हमारा तोरण बनके तैयार हो गया है। देखने में कितना सुंदर लग रहा है। ऊपर छत्र बन गया है, बीच में हाथी है, नीचे स्वास्तिक है। तो ये हमारी दिवाली की सजावट के लिए तैयार हो चुका है। I hope आपको भी ये ट्रिक और ये जो आइडियाज़ मैं शेयर कर रही हूँ अच्छे लगे हैं। अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ लाइक करना मत भूलिएगा, साथ में चैनल को Subscribe कीजिए और कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक देते रहिए कि आपको इसमें क्या अच्छा लगा है, जिससे कि मेरा भी एक मोटिवेशन बढ़ता रहेगा। और आपकी कोई भी रिक्वायरमेंट है अदर Decoration से रिलेटेड, आप वो भी लिख सकते हैं कि आप क्या देखना चाहते हैं जो मैं आपको बना के शेयर करूं। Thanks for Watching.